नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel FM Gyaan पे, जहां पर हम और आप financial and money related video पे बात करते हैं और कोशिश करते हैं अपनी हर नई वीडियो के साथ कुछ नई एजुकेशनल चीजें आपको सिखा सकें। आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं Yes Bank से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में, जो कि हम कवर करेंगे। और ये क्या अपडेट है, मतलब यहाँ पर Yes Bank में एक टाई अप देखने को मिल रहा है डी सेंट्रो कंपनी के साथ। तो ये कंपनी क्या है और इससे Yes Bank में क्या फ़ायदा होने वाला है और लॉन्ग रन में हमें स्टॉक प्राइस में क्या अपडेट देखने को मिलेगा, छोटा सा Analysis करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए इसी वीडियो को स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो आज की न्यूज़ निकल के आ रही है उसमें ये बताया जा रहा है कि Yes Bank ने डी सेंट्रो करके एक कंपनी है जिसके साथ टाई अप करा हुआ है। तो ये टाई अप क्या है उसके पहले हम समझेंगे डी सेंट्रो कंपनी क्या है और ये क्या करती है। तो डी सेंट्रो जो एक कंपनी है वो बैंगलोर बेस्ड स्टार्टअप है, जो कि एक तरह से फिनटेक कंपनी है, जो कि एक फाइनेंशियल सॉल्यूशन प्रोवाइड करती है छोटे स्टार्टअप्स को, या फिर आप कह सकते हैं रिटेल इन्वेस्टर्स को, या फिर आप कह सकते हैं जो कि आम लोग होते हैं जैसे कि आप या मैं लोग, जो भी ऑनलाइन सर्विसेज यूज करते हैं थ्रू अ डिजिटल कार्ड, यानी कि क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड की अगर हम बात करें उसके साथ। तो यहाँ पर इन्होंने Yes Bank के साथ टाई अप करा है। इससे Yes Bank को फायदा क्या होगा, क्योंकि आपको भी पता है Yes Bank रिटेल्स में और खासकर अगर हम बात करें पर्सनल लोन इस समय बहुत ज़्यादा उस पर फोकस कर रहा है ताकि इनका एनपीए फिर से ना होने पाए, जो कि पिछली बार कॉर्पोरेट में देखा गया था। तो यहाँ पर ये चीज़ समझनी होगी आपको, ये टाई अप इसीलिए करा जा रहा है ताकि हम रिटेल और जो पर्सनल लोन दे सकते हैं किसी भी इंसान को इंडिविजुअल लेवल पे, उस चीज़ को बढ़ाया जा सके ताकि जो एनपीए है उसको घटाया जा सके आने वाले टाइम में। तो यहाँ पर क्योंकि Yes Bank के पास अच्छा खासा डिपॉजिट ऑलरेडी मेंटेन हो चुका है और इसमें अगर हम बात करें जो अभी आप देख रहे हैं कि यहाँ पर नया फ्रेश इशू आने वाला है, तो इससे रिलेटेड Yes Bank के पास एक अच्छा खासा फंड है जिसको कि वो लेंड कर सकते हैं, जिसको कि वो आगे दे सकते हैं। और यही पैसा यहाँ पर अगर आप समझें तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है बैंक के लिए, किसी भी बैंक के लिए अर्निंग के वे में। तो अब इन दोनों को टाई अप से क्या होगा कि डी सेंट्रो के साथ जब वो टाई अप करेंगे तो एक तरह से एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बन के आएगा और जितने भी छोटे छोटे स्टार्टअप हैं जो कि लोन देते हैं या इस टाइप की कार्ड सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, तो डी सेंट्रो और Yes Bank का एक टाई अप कार्ड बनेगा, वो बनेगा रूपे नेटवर्क पे। तो रूपे का एक ऑनलाइन कार्ड मिलेगा डेबिट कार्ड की तरह, और यहाँ पर क्या होगा कि लोग पैसे यहाँ पर डाल सकते हैं उस कार्ड में और उसके बदले वहां पर वो ट्रांजेक्शन कर सकते हैं जब भी उन्हें करना है, चाहे वो शॉपिंग के लिए हो, चाहे वो ट्रांजेक्शन के लिए हो, चाहे वो मर्चेंट के लिए हो, चाहे वो ऑनलाइन बुकिंग के लिए हो। जिस टाइप के वो स्टार्टअप होंगे, जिस टाइप की वो कंपनीज होंगी, यहाँ पर एक अच्छा खासा ग्रोथ बेस मिल सकता है Yes Bank को। यहाँ पर अपना पैसा कमाने का डी सेंट्रो को भी लिए भी बहुत अच्छा तरीका है, Yes Bank के लिए भी अच्छा तरीका है, और जो भी यहाँ पर फाइनेंशियल कंपनीज इस सर्विस को अडॉप्ट करेंगी उनके लिए भी काफ़ी अच्छा प्रोसेस होगा। बट यहाँ पर देखिए इस न्यूज़ को अगर हम लेके चलें तो ये एक पॉजिटिव न्यूज़ मानी जा सकती है और इसीलिए मैंने यहाँ पर कवर करी है, क्योंकि काफ़ी लोग बोलते हैं कि मैं निगेटिव कवर करता हूँ, तो यहाँ पर एक पॉजिटिव न्यूज़ भी हमने कवर करी।
बट हाँ, इस शेयर का अगर हम बात करें शेयर प्राइस पे, जो कि आज की डेट में जो क्लोज हुआ है वो तेरह रुपये पचासी पैसे पे क्लोज हुआ है। बट यहाँ पर तुरंत हमें कोई इफेक्ट नहीं देखने को मिलेगा। ये सारी चीज़ें जो भी कंपनीज की पॉलिसीज आ रही वो लॉन्ग रन में हमें देखने को मिलेगा। तो शेयर प्राइस अभी भी जहाँ पर ट्रेड कर रहा है, मैं पिछले दो तीन महीने से यही चीज़ बोलते यार वहीं पर ही दिखेगा। ऐसा नहीं कि इस न्यूज़ के बाद कल आप ये मान सकते हैं कि सीधे बहुत ज़्यादा रॉकेट हो जाएगा। बट हाँ, इन सारी चीज़ों का ये छोटे छोटे स्टेप का आगे चल के आपको शेयर प्राइस पे बहुत ज़्यादा फर्क देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, कुछ भी पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर पूछिएगा। Thank you.